दोस्तों, कोरोना काल में वर्क फ्रॉम होम की शुरुआत हुई थी और अब अमृत काल में वर्क फ्रॉम जेल की शुरुआत हो रही है। जी हाँ, और ये पहल कर रहे हैं दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal. यही है ईडी का खेल जिसने केजरीवाल को भेज दिया जेल। अब सवाल है, क्या मोदी सरकार केजरीवाल को वर्क फ्रॉम जेल करने देगी? क्या एलजी सरकार बर्खास्त नहीं करेंगे? नमस्कार दोस्तों, मैं himanshi kashyap आपके साथ, आप देख रहे हैं Janta Ki Awaz. दिल्ली की अदालत ने आप नेता Arvind Kejriwal को तिहाड़ जेल भेज दिया है। CM Kejriwal Tihar जेल नंबर दो में 15 अप्रैल तक रहेंगे। इस दौरान उन पर 24 घंटे सीसीटीवी की नजर होगी। उन्हें बैरक में अकेले रखा गया है। केजरीवाल को भले ही तिहाड़ जेल भेज दिया गया है, लेकिन केजरीवाल अपनी जिद पर अड़े हैं कि सरकार वो जेल से चलाएंगे और मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा नहीं देंगे। ऐसे में सवाल उठ रहे हैं, केजरीवाल के पास अब क्या-क्या विकल्प बचते हैं। मामले में अगली सुनवाई 15 अप्रैल को होगी। केजरीवाल के न्यायिक हिरासत में जाने का यह मतलब हुआ कि अब उनके पास अधिकार है कि वे जमानत के लिए मूव कर सकते हैं। जब तक पुलिस कस्टडी रहती है आप जमानत के लिए मूव नहीं कर सकते, लेकिन अब उनके पास कानूनी तौर से अधिकार है। अब ईडी की तरह से दोस्तों, सरकारी नौकरी में कार्यरत कर्मचारी अगर किसी अपराध में गिरफ्तार होता है तो उसे तुरंत सस्पेंड कर दिया जाता है, लेकिन भारत का कानून नेताओं के लिए अलग है। देश के कानून के मुताबिक अगर केजरीवाल चाहे तो जेल से भी सरकार चला सकते हैं। कानूनी प्रावधानों के आधार पर एक मुख्यमंत्री जेल में रहते हुए और कानूनी कार्रवाई का सामना करते हुए भी पद पर बना रह सकता है। हालांकि उसने अपने मुख्यमंत्री पद से जुड़े सभी दायित्वों का निर्वहन जेल मैनुअल के नियमों का पालन करते हुए करना होगा। कानून के मुताबिक न्यायिक हिरासत में रहते हुए केजरीवाल सरकार चला सकते हैं। 2000 के दिल्ली प्रिजन एक्ट के मुताबिक किसी भी जगह या बिल्डिंग को जेल घोषित किया जा सकता है और केजरीवाल वहां रहकर सरकार चला सकते हैं, लेकिन इसका अधिकार उपराज्यपाल के पास है। दोस्तों, जब सुब्रत रॉय सहारा जेल में थे तब जेल के कॉम्प्लेक्स को जेल घोषित किया गया था। वहां इंटरनेट, फोन और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की सुविधा थी। यही रहकर सहारा ने अपनी संपत्तियां बेची थी और कर्जा चुकाया था, तब जाकर उन्हें जमानत मिली थी। हालांकि केजरीवाल के मामले में भी ऐसा हो इसकी गुंजाइश काफी कम है, क्योंकि केजरीवाल और उपराज्यपाल के बीच जैसे संबंध रहे हैं उससे आप परिचित हैं। इतना ही नहीं, एलजी सक्सेना ने ही कथित शराब घोटाले की सीबीआई जांच की सिफारिश भी की थी। मुख्यमंत्री केजरीवाल को अगर कोई सुविधा नहीं दी जाती है तो फिर जेल से सरकार चला पाना लगभग नामुमकिन है। अगर केजरीवाल को आम कैदी की तरह भी रखा जाता है तो फिर जेल में रहकर किसी फाइल पर साइन करना भी मुश्किल है।
दिल्ली के जेल मैनुअल के मुताबिक किसी भी कैदी को जेल में आने के बाद जेल प्रशासन को 10 लोगों के नाम देने होते हैं। जेल में रहते हुए इन्हीं 10 लोगों से बात और मुलाकात की जा सकती है। इन 10 में से कोई भी शख्स टेलीफोन कर जेल प्रशासन को बता सकता है कि वो किस दिन कैदी से मिलने आना चाहता है। फिर जेल प्रशासन ही तारीख और समय बताता है। जेल मैनुअल के मुताबिक हफ्ते में सिर्फ दो बार ही आधे आधे घंटे के लिए कैदी से मुलाकात की जा सकती है। एक बार में तीन लोग ही कैदी से मिल सकते हैं। मुलाकात का वक्त सुबह साढ़े नौ बजे से दोपहर साढ़े बारह बजे तक होता है। मुलाकात के दौरान कैदी एक तरफ होता है और दूसरी तरफ उससे मुलाकात करने वाला शख्स, बीच में लोहे की जाली होती है। ऐसा कोई नियम या कानून नहीं है जो केजरीवाल को जेल से सरकार चलाने से रोक सके। हालांकि उसके बाद भी जेल से सरकार चलाना टेढ़ी खीर है। कोई कैदी जब तक जेल में है तब तक उसकी सारी गतिविधियां कोर्ट के आदेश पर निर्भर होती है। कैदी अपने वकील के जरिए किसी कानूनी दस्तावेज पर साइन कर सकता है, लेकिन किसी सरकारी दस्तावेज पर साइन करने के लिए कोर्ट की मंजूरी लेनी होगी। इतना ही नहीं, जेल में बंद नेता चुनाव तो लड़ सकता है, सदन की कार्रवाई में भी शामिल हो सकता है, लेकिन वहां किसी तरह की बैठक नहीं कर सकता। जनवरी में जब ईडी ने हेमंत सोरेन को गिरफ्तार किया था तो पीएमएलए कोर्ट ने उन्हें विश्वास मत में भाग लेने की इजाजत दे दी थी। हालांकि ईडी की हिरासत में रहते हुए केजरीवाल ने भी दो सरकारी आदेश जारी किए थे, लेकिन दिल्ली के उपराज्यपाल वीके सक्सेना ने कार्यक्रम में ये साफ कर दिया था कि जेल से सरकार नहीं चलेगी। लिहाजा केजरीवाल चाहे तो सरकार चला सकते हैं, लेकिन उन्हें कोर्ट से मंजूरी लेनी होगी। ऐसे में अगर किसी फाइल को वो साइन करना चाहे, कैबिनेट की बैठक करना चाहे या फिर कोई फैसला लेना चाहे तो कोर्ट की मंजूरी की जरूरत होगी। अगर कोर्ट की मंजूरी के बगैर कोई फैसला लिया जाता है तो उसे चुनौती मिल सकती है। देखिए, हमारे मुख्यमंत्री और आप नेताओं को पक्का भरोसा है, जिस तरह से ईडी एक्टिव है, ईडी उनको सरकार चलाने में पूरी मदद करेगी। धीरे धीरे उनके सभी कैबिनेट मंत्री को तिहाड़ भेजेगी ताकि कैबिनेट मीटिंग भी वहीं हो सके। भले कैबिनेट के निर्णय जेल से बाहर ना जा सके, लेकिन सरकार चलेगी। इसी की तर्ज पर आप मंत्री आतिशी ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बीजेपी पर कई आरोप लगाए हैं। आतिशी ने दावा किया कि बीजेपी ने उन्हें ऑफर दिया है कि या तो बीजेपी ज्वाइन करके अपना राजनीतिक करियर बचा लूं या अगर पार्टी ज्वाइन नहीं की तो आने वाले एक महीने में ईडी की ओर से गिरफ्तार कर लिया जाएगा। मेरे करीबी व्यक्ति ने बताया कि प्रधानमंत्री और बीजेपी ने मन बना लिया है कि आम आदमी पार्टी के सभी लोगों को कुचलना है। फिलहाल केजरीवाल के खिलाफ अभी सिर्फ आरोप लगे हैं, मामले की सुनवाई कोर्ट में चल रही है। हालांकि अगर केजरीवाल के खिलाफ दोष सिद्ध हो जाता है तो वह अपने पद पर नहीं बने रह सकेंगे। यदि किसी मुख्यमंत्री को किसी आपराधिक अपराध का दोषी ठहराया जाता है और जेल की सजा सुनाई जाती है तो उसे लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के प्रावधानों के अनुसार सरकारी पद संभालने से अयोग्य ठहराया जा सकता है। ऐसे सजायाफ्ता लोकसभा या विधानसभा का चुनाव भी नहीं लड़ सकते। दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या मोदी सरकार जेल से सरकार चलने देगी? आपकी इस पर क्या राय है, हमें कमेंट कर जरूर बताएं और बाकी खबरों के लिए देखते रहिए janta ki awaz.